साथियों, वो दिन कौन भूल सकता है जब Congress सेंटर में भी थी और Assam में भी थी। तब नेग्लेक्ट भी डबल था, क्योंकि Assam के लोगों की ना राज्य में सुनवाई थी ना केंद्र में सुनवाई थी। तब करप्शन भी डबल था, क्योंकि Congress के स्थानीय नेता को भी कट देना होता था और केंद्र के नेता को भी बंडल के बंडल पहुंचाने पड़ते थे। तब घुसपैठिए भी डबल थे, क्योंकि राज्य सरकार को भी वोट बैंक खड़ा करना था और केंद्र सरकार को भी वोट बैंक की पड़ी थी। अब जब केंद्र में NDA sarkar है और राज्य में भी NDA sarkar है, तो double engine की ताकत Assam को तेजी से आगे बढ़ा रही है। अब हाई और राज्य में भी NDA sarkar है तो double engine की ताकत Assam को तेजी से आगे बढ़ा रही है। अब हाईवे बनाने पर डबल ताकत से काम हो रहा है, क्योंकि राज्य सरकार भी Assam को देश से जोड़ रही है और केंद्र सरकार भी इस काम में पूरी ताकत लगा रही है। अब इंफ्रास्ट्रक्चर की स्पीड भी डबल है, क्योंकि राज्य सरकार भी विकास में जुटी है और केंद्र सरकार भी मदद कर रही है। अब हर सिर को छत और हर घर को जल जैसे काम भी डबल फोर्स से हो रहे हैं। केंद्र और राज्य की double engine की ताकत इसमें मिलकर के काम कर रही है। इसलिए Assam के लोगों को Congress के लूट के इंजन को दूर ही रखना है। पचास साल से ज्यादा Assam पर राज करने वाले लोग आजकल Assam को पांच गारंटी दे रहे हैं। Assam के लोग इनकी रग रग से वाकिफ हैं। इन लोगों को झूठे वायदे करने की, झूठे घोषणा पत्र बनाने की आदत पड़ गई है। गरीब को सिर्फ सपने दिखाओ, झूठ बोलो, उसे आपस में लड़ाओ और राज करो, यही Congress का हमेशा से सत्ता में रहने का फॉर्मूला रहा है। आपको याद रखना है, Congress मतलब झूठे घोषणा पत्र की गारंटी, Congress मतलब कंफ्यूजन की गारंटी, Congress मतलब अस्थिरता की गारंटी, Congress मतलब बम, बंदूक और ब्लॉकेड की गारंटी, Congress मतलब हिंसा और अलगाववाद की गारंटी, Congress मतलब भ्रष्टाचार की गारंटी, घोटालों की गारंटी, भाई भतीजेवाद की गारंटी। भाइयों और बहनों, भाजपा के नेतृत्व में NDA sarkar सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र के साथ आगे बढ़ रही है। लेकिन आज के Congress नेताओं को तो सिर्फ सत्ता से मतलब है, वो चाहे कैसे भी मिल जाए। असल में Congress का खजाना अब खाली हो गया है, उसे भरने के लिए उन्हें किसी भी कीमत पर सत्ता चाहिए। Congress की सिर्फ कुर्सी ही दोस्त है, कुर्सी के सिवा उसका कोई दोस्त नहीं है। न विजन है, न संकल्प है, न कुछ करने का इरादा है, बस कुर्सी हथियाना, कुर्सी से दोस्ती, यही उनका कारोबार है। अब देखिए, झारखंड में, बिहार में, महाराष्ट्र में जिनके साथ इनका गठबंधन है, वो पश्चिम बंगाल में इनके खिलाफ प्रचार कर रहे हैं। केरल में लेफ्ट को गाली देते हैं, पश्चिम बंगाल में कुर्सी की आस में लेफ्ट को गले लगाते हैं, खुद को सेकुलर बताते हैं, लेकिन Assam, पश्चिम बंगाल और केरल में संप्रदाय के आधार पर बने दलों के साथ दोस्ती करते हैं। सत्ता के सामने इनको कुछ नहीं दिखता। इसी कारण अब Congress के लोगों की बातों पर देश में कोई भी भरोसा नहीं कर रहा।